टू पर ओके तो यहाँ पे देखिए बच्चों नंबर आपको दिया थ्री वन जेड फाइव ये भी फोर डिजिट का नंबर है। तो नंबर क्या है? थ्री वन जेड फाइव कह रहा है it is a multiple of nine तो हम इसका सम ऑफ़ द digit करेंगे। सम ऑफ़ डिजिट्स करेंगे। क्या आ जाएगा sum of digit three plus one plus z plus five अब बच्चों, ये जो सम ऑफ़ द digits है, ये क्या होना चाहिए? तो जवाब है, ये होना चाहिए क्या? मल्टीपल ऑफ़ नाइन ठीक? चलो, यानी कि थ्री प्लस वन हो गया फोर फोर प्लस फाइव हो गया नाइन नाइन प्लस जेड है ना? जेड में थोड़ी ना ऐड कर दोगे जेड तो बेचारा अकेला पड़ा रहेगा नंबर को ऐड कर दो। Three plus one four four plus five nine so nine और प्लस में क्या बच गया? जेड इज इक्वल्स टू क्या होना चाहिए? सम ऑफ़ द digit क्या होना चाहिए? मल्टीपल ऑफ़ नाइन होना चाहिए और जेड नेगेटिव नहीं हो सकता, सुन लो ध्यान से। Z माइनस वी ई का मतलब नेगेटिव, जेड नेगेटिव नहीं हो सकता, ठीक? जेड टू डिजिट का नंबर नहीं हो सकता, टू डिजिट का नंबर जेड नहीं हो सकता, ठीक? जेड क्या होना चाहिए? पॉजिटिव, प्लस लिख के वी ई लिखेंगे, इसका मतलब पॉजिटिव, तो जेड पॉजिटिव हो सकता है, यस सर। और जेड क्या हो सकता है? जेड सिंगल डिजिट नंबर होगा, बस खत्म, सिंगल डिजिट नंबर होगा। अब सुनो, जेड स्टार्टिंग में नहीं आ रहा है, चेक कर लो, जेड बीच में कहीं आ रहा है तो जेड जीरो भी हो सकता है, z may be zero, z may be zero, z zero भी हो सकता है, अगर जेड जीरो आ गया तो उसको हम ले लेंगे, ठीक है। चलो अब बच्चों, इन्होंने पूरा सवाल क्या पूछा, you will find that there are two answer for the last problem, why is this so. अच्छा, इसी के लिए इन्होंने पूछा होगा कि भाई यहाँ पर दो आंसर आ रहे हैं, ठीक है ना। एक बार देख लेते हैं, 16.1 का क्वेश्चन नंबर वन में तो एक ही आंसर आ रहा था ना, 16.2 में हाँ एक ही आ रहा होगा, y is equals to one, देख लेते हैं एक बार। तो वहाँ पे आ रहा था आपके पास 16.2 का क्वेश्चन नंबर वन, हाँ यस, उसमें एक ही आ रहा था। तो इसी प्रॉब्लम के लिए बोल रहा है, कह रहा है कि हाँ यहाँ पे z के दो वैल्यूज आ रहे हैं, ऐसा क्यों है। तो आओ जरा देखते हैं भाई कैसा है, ऐसा क्यों है। तो ध्यान समझो, ये जो बच्चों नाइन प्लस जेड आ रहा है, ठीक, ये मल्टीपल ऑफ नाइन होना चाहिए, ठीक है ना, मतलब समझो यानी कि नाइन प्लस जेड, अब बताओ मल्टीपल ऑफ नाइन क्या क्या होते हैं, ध्यान समझो, nine plus z is equals to multiple of nine में मैंने आपको बताया या तो जीरो होगा या तो नाइन होगा, नाइन टू ज़ा एटीन होता है, जीरो को भूल मत जाना, जीरो हर एक नंबर का मल्टीपल होता है, तो नाइन का मल्टीपल होगा, तो मल्टीपल ऑफ नाइन की जगह zero nine eighteen twenty seven है ना, नेक्स्ट आएगा थर्टी सिक्स, ये सब लेना है, ठीक है ना। चलो देखते हैं, तो नाइन प्लस जेड को सबसे पहले आप जीरो के इक्वल रखो, ठीक, फिर आप क्या करो, नाइन प्लस जेड को आप रखोगे किसके इक्वल, नाइन के इक्वल रखोगे, ठीक, फिर आप नाइन प्लस जेड को रखोगे किसके इक्वल, एटीन के इक्वल रखोगे, ठीक, उसके बाद नाइन प्लस जेड को आप रखोगे किसके इक्वल, ट्वेंटी सेवन के इक्वल रखोगे, ठीक है। बस इतना काफी है मेरे ख्याल से, है ना, इतना काफी है, काफी है, काफी है, यस सर काफी है इतना। देखो ये इक्वेशन वन बन गई, ये हो गई टू, ठीक, ये हो गई थ्री, और ये हो गई फोर्थ, करेक्ट। चलिए अब सबसे पहले हम फर्स्ट इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। तो फर्स्ट इक्वेशन क्या है, nine plus z is equals to zero. अब प्लस नाइन उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस, भाई ये प्लस नाइन है ना बेटा, उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, यानी कि z का वैल्यू कितना आएगा, जीरो माइनस नाइन। अब जीरो माइनस नाइन क्या होता है, माइनस नाइन, यानी कि z का वैल्यू कितना आ गया, माइनस नाइन। अब बताओ z आपका, मैंने क्या बताया, z नेगेटिव हो नहीं सकता, z नेगेटिव मना किया गया है ना, z नेगेटिव हो नहीं सकता, यानी कि फर्स्ट इक्वेशन ने आपका काम नहीं बनाया, इसको हम छोड़ देंगे, ठीक, ये वैल्यू डिस्कार्ड हो गई। नोट करिए कॉपी में, वीडियो पॉज करके फटाफट नोट करिए। चलो सेकंड इक्वेशन उठाते हैं। सेकंड इक्वेशन में क्या है देख लीजिए, nine plus z is equals to nine है, ठीक। अब ये प्लस नाइन है, उधर जाएगा तो क्या होगा, z is equals to nine और ये प्लस नाइन, ये प्लस नाइन है ना, उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस नाइन। अब बताओ z is equals to nine minus nine कितना हो गया, जीरो हो गया। और मैंने आपको बताया था कि z जीरो हो सकता है, z अगर जीरो आ जाएगा तो लेना है, यस सर, क्योंकि सर ये देखिए थ्री वन नंबर क्या बन जाएगा, अगर आप z जीरो ले लोगे, अगर आप z जीरो ले लोगे, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए बच्चों नंबर आपको क्या दिया होता है बताओ, थ्री वन जेड फाइव है ना। तो अगर आपने z की जगह जीरो लिख दिया, z की जगह अगर आपने जीरो लिख दिया तो क्या गुना हो जाएगा, थ्री वन z की जगह जीरो फाइव, ये लो यही नंबर रहा होगा। अब आप चेक कर लो, ये नंबर नाइन से डिवाइड हो जाता है, पक्का हो जाता है। थ्री वन जीरो फाइव को मैं आपको चेक करा देता हूँ, लो थ्री वन जीरो फाइव जो है वो नाइन से डिवाइड हो जाता है सर, हो जाता है। नाइन थ्री कितना होता है बताओ, ट्वेंटी सेवन, ठीक, इलेवन माइनस सेवन क्या होता है, फोर, यहाँ टू माइनस टू कुछ नहीं बचेगा, यहाँ से जीरो कॉपी किया, नाइन फोर का कितना होता है thirty six, forty minus thirty six four, और यहाँ से कॉपी किया फाइव, नाइन फाइव का कितना होता है बताइए, फोर्टी फाइव, और रिमाइंडर आ गया जीरो, ये लीजिए, हुआ डिवाइड कि नहीं नाइन से, कौन, थ्री वन जीरो फाइव, यानी कि z की जगह आप जीरो ले सकते हो, यस सर ले सकते हो, ठीक। तो z की एक वैल्यू आ चुकी, ठीक है, तो यहाँ पर हम आंसर कर रहे हैं, यहाँ पे हम आंसर कर रहे हैं, ठीक। तो एक z की वैल्यू आ चुकी, क्या z की और भी वैल्यूज है वो तो चेक करना पड़ेगा। तो इस इक्वेशन से आपका काम बन गया, इस पर टिक लगा देते हैं। नेक्स्ट वाली इक्वेशन ले लीजिए, थर्ड वाली। थर्ड इक्वेशन में क्या है बच्चों, nine plus z is equals to कितना है, एटीन है, ठीक। अब ध्यान सुनो, प्लस नाइन उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, यानी कि z is equals to क्या हो जाएगा, एटीन माइनस नाइन, इतने तो समझदार हो आप, प्लस का नाइन है उधर जाएगा माइनस हो जाएगा। Z is equals to eighteen minus nine कितना होता है, नाइन। अब बताओ क्या z पॉजिटिव है, यस सर। क्या z सिंगल डिजिट है, यस सर। बस दो ही बातें तो चाहिए, z पॉजिटिव होना चाहिए, सिंगल डिजिट नाइन एक सिंगल डिजिट नंबर है, तो बन तो गई आपकी बात, ठीक। नेगेटिव माइनस नाइन थोड़ी ना आ रहा है, नाइन आ रहा है, ठीक। तो z की वैल्यू नाइन भी हो सकती है, यस सर। यानी कि या तो z क्या होगा, और और का मतलब या, या तो z जीरो होगा या तो z क्या होगा, नाइन होगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ध्यान सुनो, अगर z जीरो होगा तो यहाँ z की जगह जीरो लिखोगे तो नंबर क्या बनेगा, थ्री वन जीरो फाइव, जो कि मैंने आपको दिखाया था। और अगर z नाइन हो गया तो नंबर क्या बनेगा, थ्री वन थ्री वन, और z की जगह आप क्या लिखोगे, नाइन लिखोगे, फाइव, करेक्ट।
तो ये देखिए, यानी कि z के दो वैल्यूज यहाँ पर पॉसिबल हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। अब उसने पूछा why is it so, why this is so. अच्छा, इसके पहले एक बात और बता देते हैं, आओ जरा देखते हैं क्या z का और भी वैल्यू पॉसिबल है। तो इससे आपकी बात बन गई, तो इस पर हमने टिक कर दिया। नेक्स्ट इक्वेशन लेते हैं, ठीक। नेक्स्ट इक्वेशन क्या है, फोर्थ वाली, nine plus z is equals to twenty seven है, ठीक। नाइन को उधर भेजोगे तो z is equals to twenty seven minus nine. अब बताओ ट्वेंटी सेवन माइनस नाइन कितना होता है, एटीन होता है, तो z is equals to eighteen. Soon low, z positive तो आ रहा है, लेकिन z क्या आ रहा है, टू डिजिट का नंबर आ गया भाई, one eight one two, two digit है, है ना। ये तो क्या आ गया, टू डिजिट का नंबर है ना। और z क्या होना चाहिए, z तो सिंगल डिजिट होना चाहिए। ये आंसर डिस्कार्ड हो जाएगा, यानी कि ये वाली इक्वेशन आपकी डिस्कार्ड हो गई, ठीक है ना। अब सुनो, मैंने आपको बताया था जैसे ही किसी मल्टीपल पे नाइन के मल्टीपल थे zero nine eighteen twenty seven, twenty seven पे आपको z का वैल्यू टू डिजिट मिल गया, स्टॉप कर देंगे। थर्टी सिक्स रखने पे, अगर यहाँ थर्टी सिक्स रखोगे तो z का वैल्यू फिर से टू डिजिट आएगा। भाई ट्वेंटी सेवन पे आया तो ट्वेंटी सेवन से बड़े नंबर तो पक्का टू टू डिजिट देंगे ना, तो अब हम स्टॉप कर देंगे, यानी कि z के ओनली दो ही वैल्यूज हैं, कौन कौन से, जीरो और नाइन, सही है ना। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से आपने यहाँ पर आंसर बताया। अच्छा, इसने कहा you will find that there are two answers for the last problem, why is it so. कह रहा वाई, कह रहा z के दो वैल्यूज क्यों आ रहे हैं, रीजन। तो रीजन मैं लिख देता हूं कहीं पर, इसको पहले कॉपी कर लूं, कॉपी कर लीजिए, कर लिया। चलो अब वाई का आंसर तो हम यहाँ दे चुके, आपको सब कुछ दिख ही रहा है यहाँ पर, ठीक है स्टूडेंट्स, बट फिर भी लिख दो, एक थ्योरी लिख दोगे, क्या क्या लिखोगे, there are two values of z means z is equals to 0 or z is equals to 9 because, because the numbers will become, will become, number क्या क्या बन जाएंगे, जब आप z 0 लोगे तो नंबर बनेगा three one, three one zero five, and जब आप z कितना लोगे 9 तो नंबर क्या बनेगा आपका three one nine five, three one nine five respectively, respectively we can clearly see that, कहां लिखूं मैं, we can clearly see that sum of the digits, sum of the digits, अब यहां स्टार लगा के इसके आगे मैं यहां लिख रहा हूं sum of the digits of these two numbers, these two numbers are divisible by, divisible, divisible by 9, hence, hence, hence the number so, the Number so the numbers so ये क्या बात लिख दी? मैं यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि ये नंबर ऐसे ऐसे बन जाएँगे, z ज़ीरो लेने पर नंबर ये बनेगा और z नाइन लेने पर नंबर ये बनेगा। और हम क्लियरली देख सकते हैं कि सम ऑफ़ द डिजिट्स जो है इन नंबर्स के, ये नाइन से डिविजिबल हैं, इसलिए ये दोनों नंबर भी नाइन से डिविजिबल हो जाएँगे। लेकिन अब आपको यहाँ सम ऑफ़ द डिजिट्स करके दिखाना पड़ेगा एग्ज़ाम में। तो आप क्या करो, आप बच्चों यहाँ सम ऑफ़ द डिजिट्स इसका करके नीचे ही दिखा दोगे। इतनी थ्योरी लिखने के बाद आप क्या करोगे, इसके बाद आपको डिजिट का सम करके दिखाना पड़ेगा। थ्री प्लस फ़र्स्ट वाले नंबर के लिए three plus one plus zero plus five है ना, ये किसके लिए, ये फ़र्स्ट नंबर के लिए, ये किसके लिए, फ़र्स्ट नंबर के लिए, किसके लिए, थ्री वन ज़ीरो फाइव के लिए, ठीक। तो सम ऑफ़ द डिजिट्स करके दिखा दीजिएगा, ठीक है। Three plus one four plus zero four plus five nine, nine आ गया, nine is divisible by nine. इसी तरीके से सेकंड नंबर के लिए, ठीक, सेकंड नंबर क्या है आपके पास, थ्री वन नाइन फाइव, ठीक है। अब इनका डिजिट्स का सम करके आप दिखा दोगे, three plus one plus nine plus five कितना आ रहा है, three plus one four, four plus nine thirteen, thirteen plus five कितना होता है, एटीन। अब आप लिख देना nine is divisible by nine and eighteen is divisible by nine, या nine is a multiple of nine and eighteen is also multiple of nine. इसलिए बस दो आंसर हैं, सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया, नोट कर लीजिए।